नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Bhakti Bhavna में। दोस्तों, आज सोम प्रदोष व्रत है। हम प्रदोष व्रत रहते हैं। व्रत रहकर हम भोलेनाथ की पूजा अर्चना करते हैं। पूजा अर्चना करने के बाद हमें प्रदोष व्रत कथा सुनना बहुत ही जरूरी होता है। दोस्तों, यदि आप भी श्री राम के भक्त हैं तो कृपया हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों, आज हम आपको सोम प्रदोष व्रत की पौराणिक कथा सुनाने जा रही हूँ। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, प्राचीन समय की बात है, किसी नगर में एक ब्रह्माणी रहती थी। उसके पति का स्वर्गवास हो गया था, उसका कोई सहारा नहीं था, इसलिए सुबह होते ही अपने पुत्र के साथ वह इधर उधर भीख मांगने के लिए निकल पड़ती थी। वह भीख मांगकर खुद का और अपने पुत्र का पेट पालती थी। एक दिन ब्रह्माणी भीख मांगकर वापस घर लौट रही थी तो उसे रास्ते में एक घायल अवस्था में लड़का कराहता हुआ मिला। ब्राह्मणी उसे अपने घर ले आई। वह लड़का विदर्भ का राजकुमार था। शत्रु सैनिकों ने उसके राज्य पर आक्रमण कर उसके पिता को बंदी बना लिया था और उसके राज्य पर नियंत्रण कर लिया था, इसलिए वह मारा फिर रहा था। राजकुमार ब्राह्मण पुत्र के साथ ब्रह्माणी के घर में रहने लगा। एक दिन एक अंशुमति नाम की गंधर्व कन्या ने राजकुमार को देखा और उस पर मोहित हो गई और अगले दिन अंशुमति ने अपने माता-पिता को राजकुमार से मिलाने लाई और उनको भी राजकुमार पसंद आ गया। कुछ दिनों बाद अंशुमति के माता-पिता को भगवान शंकर ने स्वप्न में आदेश दिया कि राजकुमार और अंशुमति का विवाह कर दिया जाए। उन्होंने उन दोनों का विवाह करा दिया। ब्राह्मणी प्रदोष व्रत किया करती थी, साथ-साथ भोलेनाथ की पूजा पाठ भी किया करती थी। प्रदोष व्रत के प्रभाव और गंधर्व राज्य की सेना की सहायता से राजकुमार ने विदर्भ से शत्रुओं को खदेड़ दिया और पिता के राज्य को पुनः प्राप्त कर पिता के साथ रहने लगा। राजकुमार ने ब्राह्मणी के पुत्र को अपना प्रधानमंत्री सेवक बनाया। ब्राह्मणी के प्रदोष व्रत से जैसे ब्राह्मणी और राजकुमार के दिन बदल गए, वैसे ही भोलेनाथ अपने भक्तों के प्रदोष व्रत रहने से अपने भक्तों के दिन फेर देते हैं। वैसे ही इस कथा को कहने और सुनने से भोलेनाथ अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। हिंदू धर्म में प्रदोष व्रत का बहुत अधिक महत्व होता है। प्रदोष।
व्रत भोलेनाथ को समर्पित होता है। इस दिन विधि विधान से भोलेनाथ की पूजा अर्चना की जाती है। मान्यता है कि इस दिन प्रदोष व्रत कथा अवश्य पढ़नी सुननी चाहिए। प्रदोष व्रत कथा का पाठ करने से भोलेनाथ की विशेष कृपा प्राप्त होती है और भोलेनाथ अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। दोस्तों, प्रदोष व्रत नियम व संयम से रहना चाहिए, तभी हम पर भगवान शिव की कृपा होगी। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।